हलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बेला माईल इंजेक्शन के बारे में डेटेल से बताऊंगा या इंजेक्शन जाइडस के द्वारा बनाई जाती है बेला माईल इंजेक्शन का 10 ml, 30 ml और 100 ml का वाईल आता है आप अपने सुविधा अनुसार इस में से कोई भी वाईल को उपयोग में ले सकते हैं समानतिया इस इंजेक्शन का पसू में उपयोग तब किया जाता है जब पसू का भूख गरवरा जाता है हम देखते हैं कि पसू जब भी विमार पड़ती है तो सबसे पहले पसू का भूख गरवरा जाता है तो पसू के भूख को ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन को उपयोग में लिया जाता है जब कभी हम एंटिवाइटिक इंजेक्शन का उप्योग करते हैं तब भी पसु का भूग प्रभावित होता है तो आप एंटिवाइटिक इंजेक्शन के साथ साथ भी इस इंजेक्शन को उप्योग में ले सकते हैं जो पसु के भूग को प्रभावित होने से बचाएगा बेलामाईल इंजेक्शन की कॉंबिनेशन की बात करने तो इसमें थाइमिन बिटाइमिन B1, राइबोफलोविन बिटाइमिन B2, निकोटिनामाइड बिटाइमिन B3 और बिटाइमिन B12 मिलाया गया है इसके साथ-साथ इसमें लिवर एक्ष्ट्रेक्ट कुरूड भी मिला हुआ है, अगर आपका पसु सही धंक से दानाचारा नहीं खा रही हो तो पसु को भूख सही धंक से पसु को भूख नहीं लग रहा हो, तो आप इस इंजेक्शन को उप्योग में ले सकते है बेलामाईल इंजेक्शन में विटाइमिन B12 दिया हुआ है जो पसु के तंत्री का तंत्र को स्वस्थ बनाए रखता है और रक्त कनिका को भी स्वस्थ बनाए रखता है अगर आपके पसु में लिवर से संबन्दित किसी भी प्रकार की समस्या हो तो आप इस इंजेक्शन को उप्योग में ले सकते हैं पसु में कमजोडी हो या पसु सुस्त रह रहा हो तो भी आप इस इंजेक्शन को उप्योग में लीजिए अच्छा रिजल्ट मिलेगा antibiotic injection और bolus के उपयोग अगर आप कर रहे हैं पसू के उपचार के लिए तो इसके साथ साथ आप vedamaille injection को सपोर्टिव मेडिसिन के रूप में उपयोग में ले सकते हैं antibiotic injection और bolus का जो negative प्रभाब होता है उसको ये कम करता है और पसू के भुक को प्रभावित होने से बचाता है और पसू अगर कमजोर है तो कमजोरी से निपटने में पसू को मदद करता है इस injection की डोज का बात करें तो बरे पसो में 10 से 15 ml injection लगाना है एक दिन छोड़ एक दिन और इस injection को IM रूट से दिया जाता है छोटे पसो में injection की डोज की बात करें तो 3 से 5 ml तक injection दिया जा सकता है एक दिन छोड़ एक दिन और आई-म रूप से ही इस इंजेक्शन को उपयोग में लेना है इस बात का ध्यान रखेंगे या इंजेक्शन सिंपल इंडाइजेशन, मेटाबोलिक डिजीज, रुमेन की गती से संबंधित होने वाली समस्याओं में उपचार में काफी बढ़िया रिजल्ट देता है इसके अलाबा इस इंजेक्शन को आप किसी अन्य बिमारी में भी सपोर्टिव मेडिसिन के तौर पर उपयोग में ले सकते हैं चाहे किसी भी प्रकार का बिमारी हो पसु को भूख में बढ़ने में पसु का भूख बढ़ने में या बहुत ही सहायक तो भूख बिमारी के अंदर डिजीज के अंदर चले जाता है कम हो जाता है उसको ये ठीक करने का काम करता है बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है बिमारीयों के अंदर इस इंजेक्शन का पसुओं में